नमस्का आज हमारे सामने जो गेस्टें उन्हें किसी इंट्रोडक्शन की जरूत नहीं है उन्हें ना सिर्फ आप और हम जानते हैं बलकि सारी दुनिया उनसे परिच्चे थे नमस्ते सर हर बार चुनाओं में आने वाले मुख्यमंत्री हमारी समस्याओं को हल करेंगे यह सोच के जंता अपना वोट डालती है लेकिन हर बार उसे निराशा होती उसके साथ धुका होता है आपके राज में भी ऐसे ही हो रहा है क्यों सर्थ लगता है तुम अपने स्टूडियो से बाहर ही नहीं निकलते हो आज महाराश्ट्र के हर घर में कलर टीवी और हर गाओं में डिशेंटना है कोने कोने में स्टीडी और आईस्टी के बूत लगे हुए है इंटरनेट है हर आदमी के पास अपनी अपनी गाड़ी है आज हर आदमी पाओं में जूता पहनता है हाथ में घड़ी लगाता है एसल वर्ड जाता है मैकडोनल्ड में खाना खाता है लोगों का स्टेंडर ओफ लिविंग इतना उचा हो गया है और मैं दावे से कह सकता हूँ कि पिछले पंदरा सालों में एक भी आदमी भुक मरी से नहीं मरा कोई किसान मैकडोनल का बगर तो क्या दोवक्त की रोटी नहीं खा पाता कोई मजदूर कार्म नहीं गूमता बलकि कड़ी धूप में पत्थ्रों पर अपनी एडिया रगड़ता है अमीर और अमीर होता जारा और घरीब सड़क पर आ गया है दुनिया का सबसे बड़ा स्लम हमारे शेहर में है सर लोग आज भी फ्रेनों और बसों में जानवरों की तरह धक्के खाते हैं राशन की दुकानों पर घंटो लाइन में खड़े रहते हैं बच्चे अभी भी सिग्लल पर भीक मांगते हैं उंगली उठाने वाले उंगली उठाते ही रहेंगे तुम्हें मालूम है मेरे सीएम बनने के बाद स्टेट में पढ़े लिखों की संख्या 64.8% हो गई है केरला और मिजुरा में 90% है इंडस्ट्री के मौमले में महराष्ट्र नंबर वन है क्राइम में भी नंबर वन है अब सिर्फ 35.8% लोग गरीबी की देखा के नीचे हैं पंजाब में 11.7% उसके नीचे है और आज मी आगाओं में एक आम आदमी के आवरेज इंकम सिर्फ तीन रुपया प्रती देना है मिस्टर शिवा जी राओ पहले अपने आंकड़े साफ करो और फिर बात करो सर ये वर्ल्ड एकनॉमिक फॉरूम रिपोर्ट ये आएमेफ रिपोर्ट ये यूमन राइट्स कमेशन एमिनिस्टर इंटरनाशनल और ये वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक का कहना है सर जो कर्ज उन्होंने आपकी सरकार को दिया था वो पब्लिक तक पहुँचा ही नहीं उसे आपके मिनिस्टर्स खा गए इसलिए उन्होंना अपना अगला इंस्टॉल्मेंट कैंसल कर दिया तुम्हें पता नहीं है बेटे वर्ल्ड बैंक ने ऐसी शर्ते रखी थी के सारी स्केट गिरवी हो जाती क्या शर्तें थी सर जरा खुलके बताएंगे वो तुम्हें बताने की जरूरत नहीं है मैं जन्ता को बता दूँगा जन्ता आपको देख रही है सुन रही है यहां बताइए वर्ल्ड बैंक ने इंस्टॉल्मेंट कैंसल क्यों की वो ऐसे नहीं बता सकता पूरा पुलिंदाय हजार पन्नों का सर पॉलिटिक्स में आने से पहले आपका फैमिली बैगरॉंड क्या था हमारा परिवार बहुत गरीब था हम लोग खेती बारी करते थे अभी आपकी तन्खवा कितनी है क्या सेलरी, तन्खवा सब काट कर कोई एठारा हजार रुपए होगी यानि एक साल में 2,16,000 यानि आज तक की आपकी कमाई 20-25 लाग रुपए से जादा नहीं हो सरी फिर भी आपके पास 500 गरोड रुपए की प्रॉपटी है वो कहां से आई सर अरे बाप रे ये तो दोती खोल रहा है सब बक्वास है तो मैं जानना है मेरी प्रॉपटी के बारे में तो जो कोर्ट में केस करो वहां कर बताऊंगा कि मेरे पास क्या है केस वैसी कोर्ट में 14,00,000 केसे से जो 15 साल से चल रहे है हरशद में तेगा केस अभी तक चल रहा है बाम ब्लास वाले बाहिजद बरी हो गए हम जाती और अपराद रही समाज की स्तापना करें समाज में कानून और विवस्ता लाएंगे और ते फिर से सडकों पर खुले आम चल सकेंगी घर घर में बिजली पानी राशन होगा पूरी शिक्षा मिलेगी महंगाई जाएगी खुशाली आएगी वो खुशाली आएगी कि बजाहे जाएगी छपकिया था मैंने उसे ठीक करवाया था मुझे याद है ये सब हुआ है? क्यों? नहीं हुआ है आप कहते हैं कि कानून और विवस्ता लाएंगे लेकिन उस कानून की धजिया उड़ाने वाले ही आप हैं जाती बात को भड़ावा देने वाले भी आप ऐसी बातें करके तुम मुझे भड़काना चाहते हो क्या? मैं आपको भड़काना नहीं चाहता हूँ मैं सिर्फ चाहता हूँ कि लोगों को बता चले कि सच्चा ही क्या है ये देखिए अपना वोड टाइंग बचाने के लिए आपने सारा महरास्तर चले को हाई सो क्रोरो के सी प्रॉपडी जलकर राख होगे क्योंकि आप चुप रहे साइख़ो गाडियां जली लोग खायल हुए मरे आपकी वज़े से आपने किसी को कोई कारवाई नहीं करने दी क्योंकि आप से आपकी कुर्सी नहीं छूट रही थी है ना? क्या पकड़ा है? इस इंटरव्यू को संसनी खेज बनाकर नाम कमाने के लिए बेबुनियादी बात्यां कर रहे हो तुम? नो सर, सबूत है मेरे पास उन में से एक ड्राइवर मेरी पार्टी का है और दूसरा उन जातवालों का है जिन्होंने मुझे इलेक्शन में जिताया है और वो स्टूडेंट्स हैं जो इलेक्शन में हमारा काम करते हैं अगर इन में से किसी को भी हाथ लगाया तो हमारा सपोर्ट चला जाएगा नो अरेस्ट, नो टीर गैस वो चलाते हैं तो चलाने दो पहले चलाएंगे, बाद में ठक जाएंगे फिर भूल जाएंगे बुछ बसे जलती हैं तो जलने दो दुकाने लुटती हैं तो लुटने दो मैं दो चार को पकड़ कर एक में अब बोलिये से जनता से ज़्यादा आपको अपनी कुर्सी प्यारी है ना बोलिये सर क्या हुआ वाट्स एपनिंग नंगा करके नहला रहा है अरे बोलना बुद्धे बोलती की बंद हो गई अरे लेडाल इरो लेडाल कैमेरा बंद कर क्या कार टाड़ोंगा हूं कसा है मंत्री इसको बोलो बंद करें काल अब कर नहीं तुम लोगों को बंद कर दूगा तरह पूरा जंगल कर दुगा एक जानरी पचेगे जानरी के लिए अरे यार ज़रा कामेरा कंट्रोल रूम की तरफ गुमा रही यार भी चपल दिखा रहा है यार वो केमरा लेके यहां आ रहा है बंद कर आए बंद कर आओ अबे चपल नीचे कर यह एसेम्बली नहीं यह गरे आए इनको बोला ना यह गरे बंद कर रहे पेवकूफ यह इंपी बनना है आई आई यह साब यह लाइट लीजिए यह एक बार चपल दिखाए प्लीज चपल कहां किते कॉलापूर के ती यह लगनों किती जी दादा बहुत हो गया इंट्रव्यू चले अच्छा तो इंट्रव्यू खत्म ना जैहिं इस्क्यूज मी सर लाइफ टेले अच्छी डबिंग की है मेरे जैसी आवाज वाले किसी से कुछ भी बलुआ कर जंता को मेरे खिलाब भड़काने की साज़िश है इन सवालों के जवाब देना में जुरूरी नहीं समझता इसे खुद मैंने अपने कैमरे से शूट किया है सर ओपोजिशन वालों ने इसके ल लाई टेलिवीजन की आर्ड में तुम मुझसे कुछ भी बूचोगी और मैं उसका जवाब दूँगा क्यों जवाब देना आपकी जूटी है सर इसलिए आर्ट करोड लोगों ने आपको चुना है मुख्या मंतरी क्या होता है जानते हो आज तक एक बार भी सीम के आफिस में आये हो वहां की चौकट पार की है तुमने आकर देखो के दिन में कितने लोग मिलने के लिए आते हैं रोते हैं सवाल पूचते हैं धन्यवाद करते हैं पैर छूते हैं मालाएं पैनाते हैं गालि गाता हूं तुमारी तना हावा में